नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आपको बताने वाला हूं south facing जो घर होता है यानी दक्षिण मुखी मकान जो होता है उसके बारे में। दक्षिण मुखी मकान जो है वो बुरा नहीं होता है। दक्षिण यानी कि जो साउथ डायरेक्शन है, यहाँ पर जो मैंने ये ड्रॉ किया है ये एक रेक्टेंगल है, ये एक घर के नक्शे जैसा है, तो इसको हम कंसिडर करते हैं। ये नॉर्थ है, इसकी मेन डायरेक्शन, ये साउथ है, ये ईस्ट है और ये वेस्ट है। मैं कभी रेक्टेंगल कभी स्क्वायर इसलिए निकाल के दिखाता हूं दोस्तों एग्जांपल्स में, क्योंकि किसी का घर स्क्वायर होता है, किसी का एग्जैक्टली स्क्वायर नहीं होता है, वो रेक्टेंगल होता है। तो रेक्टेंगल जो होते हैं, रेक्टेंगल घर में मेनली जब आप ब्रह्मस्थान में जाकर देखते हो तो आपका जो सब डायरेक्शंस है <clears throat> वो एग्जैक्टली कॉर्नर में नहीं आते हैं, और ये चेक करना बहुत ज़रूरी है कि वो कॉर्नर में है नहीं है, एग्जैक्टली कहाँ पर है, ये देखना बहुत ज़रूरी है। ये क्यों ज़रूरी है ये अभी मैं आपको बताऊंगा। मैं डायरेक्टली आपको दोस्तों जहाँ जो मैंने यहाँ पर बताया है कि बस एक रंग की पट्टी आप लगा दो, तुरंत मैं आपको कलर बोल सकता हूँ, लेकिन दोस्तों उसमें कुछ प्रिकॉशंस लेने हैं, इसलिए आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिए कि क्या प्रिकॉशन लेने हैं और एग्जैक्टली आपका डोर कहाँ पे होगा, तो ये कलर की पट्टी आप यूज कर सकते हो। अभी यहाँ पर जो है साउथ में, साउथ डायरेक्शन जो है वो पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक, यानी कि <clears throat> ये मिड ऑफ साउथ जो है, यहाँ से देखते हैं अभी ये south south west, south west, south south west, south, ये जो मिड ऑफ साउथ है, तो मिड ऑफ साउथ से लेकर आगे आपका अगर main door है यानी साउथ ईस्ट की तरफ, तो आप जो मैं आपको कलर बोलने वाला हूं उस कलर की स्ट्रिप आप लगा सकते हैं। वो स्ट्रिप आपको लगाने कैसी है, तो आपका ये जो main door होता है, ये आपका समझो एक डोर का या दो डोर का, जैसे भी आपका main door है। मेरा ड्राइंग यहाँ पर इतना परफेक्ट नहीं है, सो सॉरी फॉर दैट। ये समझो दो फलकों का आपका डोर है और नीचे इसका दहलीज है, तो इस दहलीज के ऊपर आपको क्या करना है कि एक कलर का स्ट्रिप आपको यहाँ पर जमीन पे लगाना है, जो कि दोनों ये एंड और ये एंड दोनों एंड को कनेक्ट करेगा, ऐसा आपको यहाँ पर स्ट्रिप लगाना है। अभी यहाँ पर इस दिशा में यानी साउथ से लेकर साउथ ईस्ट तक हम कौन से कलर का लगा सकते हैं और साउथ से लेकर साउथ वेस्ट तक हम कौन से कलर का लगा सकते हैं, ये अलग-अलग बातें हैं। क्योंकि जो साउथ डायरेक्शन है, साउथ से लेकर साउथ ईस्ट तक, हम साउथ में मेनली रेड कलर यूज करते हैं। साउथ डायरेक्शन जो है ये यम भगवान की दिशा है। साउथ ईस्ट जो है अग्नेय कोण हम जिसे कहते हैं। अगर आपका प्योरली साउथ ईस्ट है तो साउथ ईस्ट तक आप रेड कलर यूज कर सकते हैं, साउथ से लेकर साउथ ईस्ट तक। ये आपको ध्यान में रखना है, यानी कि साउथ से साउथ ईस्ट तक आपको रेड कलर यूज करना है, जो कि मैंने यहाँ पर रेड में ही दिखाया है। तो आपको रेड कलर यूज करना है। इस कलर का या तो आपको स्ट्रिप यानी कि टेप जिसको हम कहते हैं वो भी मार्केट में मिलेगा, चार इंच वाला टेप होता है, या तो वो आप लगा सकते हो, या फिर सेकंड ऑप्शन आप कलर लेके आइए और उस कलर को आप इस प्रकार से यहाँ पर दहलीज पर लगा सकते हैं। इसमें सेकंड ऑप्शन ये भी आता है कि कुछ <clears throat> रंगोली के स्ट्रिप्स भी आते हैं जो रेड कलर में रहेंगे, लेकिन उसके ऊपर बाकी के कलर्स ही ज़्यादा रहते हैं, तो इसलिए वो थोड़ा सा अवॉइड कीजिए। जो प्लेन रेड कलर की रहेगी वो ही आपको ज़्यादा यूजफुल रहेगी। तो सबसे मुख्य, अगर आपका साउथ ईस्ट की तरफ डोर है, दक्षिण में अगर इक्वली हम डिवाइड करते हैं इस डायरेक्शन को वास्तु पद में, तो साउथ ईस्ट से लेकर यहाँ पर जो चौथा पद होता है वहां पर एंट्रेंस शुभ माना जाता है। तो अगर एग्जैक्टली वहां पर एंट्रेंस है तो ये स्ट्रिप लगाने की जरूरत नहीं है, लेकिन लगाया तो कोई आपको साइड इफेक्ट नहीं होगा, आप लगा भी सकते हो, इसका साइड इफेक्ट कुछ भी नहीं रहेगा। लेकिन आपका अगर रॉन्ग इसमें एंट्रेंस है तो आप ये स्ट्रिप जरूर लगाइए, आपको इसका बहुत अच्छा फायदा मिलेगा। अभी जो साउथ डायरेक्शन है, साउथ से लेकर साउथ वेस्ट तक, यहाँ पर हम जो पीला कलर होता है वो माना जाता है इस दिशा के लिए, यहाँ से साउथ वेस्ट तक। तो साउथ साउथ वेस्ट से साउथ वेस्ट तक जब आप जाओगे तो उधर आप येलो कलर का स्ट्रिप लगा सकते हो। जैसे ये रेड कलर का है उसी प्रकार से उस दिशा में जो है आप येलो कलर का स्ट्रिप लगा सकते हो। तो आपको ध्यान में रखने की बात यह है दोस्तों, आपका दक्षिण मुखी मकान है, आपको एंट्रेंस की वजह से कुछ बैड इम्पैक्ट आ रहे हैं तो उसको कम करने के लिए आप ये कलर रेड कलर का स्ट्रिप दरवाजे में लगा सकते हो। ये आपको ऑनलाइन भी मिल सकता है। वास्तु स्ट्रिप ऐसा आप वास्तु रेड कलर स्ट्रिप आप अगर सर्च करोगे, अमेज़न रहेगा या फिर फ्लिपकार्ट रहेगा तो आपको वहां पर भी अवेलेबल मिलेगा, या फिर शॉप्स में भी आजकल मिलते हैं, तो वहां से भी आप खरीद सकते हो इस कलर का स्ट्रिप और इसको लगा सकते हो आपके दरवाजे के दहलीज पर, जो कि आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देगा।
तो दोस्तों ये एक कलर का स्ट्रिप है जो दक्षिण मुखी द्वार के ऊपर अगर आप लगा देते हो तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। निगेटिव इम्पैक्ट्स जो उस दरवाजे के है वो मिलना आपको बहुत कम हो जाएगा और इसका इम्पैक्ट जो है आपको महसूस होने लगेगा। तो दोस्तों इस उपाय को आप जरूर करके देखिए। दक्षिण मुखी मकान के लिए मेरे और भी कुछ वीडियोस है चैनल पे, उसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दिए हैं, जरूर उसको गो थ्रू कीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।